Bollywood bulletin. मेरा बालम थानेदार में आईपीएस अधिकारी की भूमिका निभाएँगे शगुन पांडे। आगामी शो मेरा बालम थानेदार में अभिनेता शगुन पांडे एक आईपीएस अधिकारी की भूमिका निभाते नजर आएँगे। उन्होंने अपने किरदार के बारे में बात करते हुए कहा कि यह भूमिका बिल्कुल वैसी ही है जिसका वह इंतजार कर रहे थे। मेरा बालम थानेदार में शगुन और श्रुति चौधरी, वीर प्रताप सिंह और बुलबुल राजावत की भूमिका में है। यह एक जोड़े की प्रेम कहानी है जिनकी शादी एक झूठ पर आधारित है। वीर की भूमिका निभाने पर बात करते हुए उन्होंने कहा, मैं एक ईमानदार आईपीएस अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए रोमांचित हूँ जो धोखे के खिलाफ मजबूती से खड़ा रहता है। सैफ मेरी पूरी कायनात, Kareena Kapoor Khan. Chat show Koffee with Karan season आठ में अभिनेत्री करीना कपूर खान ने अपने दिल की बात कही। अशोका फेम अभिनेत्री ने अपने पति के साथ जुड़ी पसंदीदा यादों का खुलासा करते हुए कहा कि उनकी पूरी जिंदगी सैफ के इर्द-गिर्द घूमती है। सैफ अपनी मां शर्मिला टैगोर के साथ chat show Koffee with Karan season आठ में नजर आए थे, जहां दर्शकों को उनकी जिंदगी से जुड़ी कुछ बातें जानने को मिली। एपिसोड का एक बड़ा आकर्षण परिवार के सदस्यों का वीडियो था, जो शो के दौरान चलाया गया था। खास तौर पर करीना ने अपने पति सैफ के बारे में जो कहा उससे कई लोगों का दिल पिघल गया। अमृता सिंह के साथ सेपरेशन पर खुलकर बोले Saif Ali Khan. Bollywood star Saif Ali Khan streaming chat show Koffee with Karan के नवीनतम एपिसोड में अपनी मां शर्मिला टैगोर के साथ दिखाई दिए। उन्होंने शो में अभिनेत्री अमृता सिंह के साथ अपने सेपरेशन पर खुलकर बात की। अभिनेता ने सेपरेशन से जुड़ी भावनात्मक जटिलताओं के बारे में बात की और बताया कि कैसे उनकी मां हमेशा उनका साथ देती थी। सैफ अली खान ने कहा, दुर्भाग्य से मैंने 20 साल की उम्र में शादी का फैसला किया, चीजें बदल जाती हैं, लेकिन वह मुझे सपोर्ट देती थी। वह मेरे लिए अद्भुत थी और वह मेरे दो बच्चों की मां है। कैंसर के चलते रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में नहीं कर सकी काम, शर्मिला टैगोर। हाल ही में अपने बेटे सैफ अली खान के साथ streaming chat show Koffee with Karan में नजर आने वाली बॉलीवुड की दिग्गज अभिनेत्री शर्मिला टैगोर ने शो में अपने कैंसर डायग्नोसिस के बारे में बात की। एपिसोड के दौरान यह पता चला कि शर्मिला को करण जौहर निर्देशित रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में सहायक भूमिका की पेशकश की गई थी।
शो के होस्ट करण जौहर ने खुलासा किया कि उन्होंने पहले यह भूमिका शर्मिला को ऑफर की थी, लेकिन बाद में शबाना आजमी ने इसे निभाया। बीएनटी की खास पेशकश।